हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग की और हम बात करेंगे स्ट्रिंग interpolation की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग का यूज़ कर, करते क्यों हैं, क्योंकि बार बार हम कंकॉर्टिनेशन का यूज़ कर नहीं सकते, बार बार हम प्लस नहीं लगा सकते। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग का यूज़ करते हैं। और स्ट्रिंग फॉर्मेटिंग में ये फ़ायदा है कि हम मल्टीपल वेरिएबल्स को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं लिखता हूँ दिस इज़ अ स्ट्रिंग, ठीक है, मैंने ये लिखा और यहाँ पर मुझे कर्ली ब्रेसेस लगाने पड़ेंगे। इस कर्ली ब्रेसेस के प्लेस पे हमारी वैल्यूज़ हो क्या वैल्यूज़ प्रिंट होके आएंगी। मैं यहाँ पर लगाऊंगा डॉट और फिर मैं यहाँ पर लिखूंगा फॉर्मेट। ये इसका सिंटैक्स है। पहले आपको कोई भी वेरिएबल, कोई भी स्ट्रिंग लिखनी है जो आपको प्रिंट करवानी है, फिर आपको कर्ली ब्रेसेस लगाने हैं जहाँ पर आपको एक स्पेसिफिक वेरिएबल का नेम कॉल करना है या फिर कोई स्पेसिफिक डाटा फीड करवाना है, वहाँ पर हम यूज़ करते हैं कर्ली ब्रेसेस का। उसके बाद क्या करूँगा मैं, फंक्शन के अंदर आपका जो भी चीज़ मुझे प्रिंट करवानी है इस कर्ली ब्रेसेस के अंदर वो चीज़ लिख लूँगा। जैसे मैं कैपिटल में लिख लेता हूँ विजय, ठीक है, सिंगल कोटेशंस, इसको क्लोज कर लेंगे, डबल पैरेंथेसिस यहाँ पर याद रखिएगा क्योंकि एक तो पैरेंथेसिस की है, दूसरी पैरेंथेसिस की है, क्लोज कर लेंगे। दिस इज स्ट्रिंग विजय हमारा लिखा हुआ आ गया। अब इसी तरीके से क्या मैं मल्टीपल वैल्यूज़ को इसके अंदर प्रिंट करा सकता हूँ? हाँ, मैं मल्टीपल वैल्यूज़ को भी इसके अंदर प्रिंट करवा सकता हूँ। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तीन बार यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस लगाने पड़ेंगे, ठीक है, कर्ली ब्रेसेस लगाए, फॉर्मेट लिखा और यहाँ पर देखिए इसी के अंदर मैं इसे कॉमा से सेपरेट करके सिंगल कोटेशंस के अंदर फिर से कोई अलग वैल्यू दे सकता हूँ। जैसे मैं देता हूँ Ajay single quotation comma single quotation Ram single quotation, इस तरीके से। तो देखिए तीन मैंने यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस दिए हैं और यहाँ पर तीन मैंने स्ट्रिंग को पास किया है। तो यहाँ पर तीनों अलग अलग हैं, this is string Vijay Ram Ajay. क्या हो कि मुझे एक ही स्ट्रिंग को कॉल करना हो तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मैं इंडेक्सिंग का यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन इंडेक्सिंग थोड़ा सा बिट ओल्ड है जो कि मुझे पसंद नहीं आता, क्योंकि इंडेक्सिंग में आपको काउंट करना पड़ेगा कि कौन से इंडेक्स पे है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, स्ट्रिंग हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो इंडेक्सिंग से स्टार्ट होती है। विजय जो हमारा होगा वो जीरो इंडेक्स पाएगा। देखिए इसको अगर मैं यहाँ पर जीरो कर देता हूँ और यहाँ पर मैं कर देता हूँ वन और यहाँ पर मैं कर देता हूँ टू, कर्ली ब्रेसेस के अंदर टू, तो देखिए जीरो जीरो मतलब विजय, ठीक है, वन मतलब अजय इंडेक्सिंग पोजीशन के वजह से, और टू यहाँ पर राम को आएगा। यहाँ पर देखिए this is string Vijay Ajay Ram. अगर आपको लग रहा है ये थोड़ा अटपटा हो गया तो मैं यहाँ पर थोड़ा चेंज करता हूँ इसको, तो आपका डाउट क्लियर हो जाए।
अगर मैं वन वन प्रिंट करता हूँ तो वन वन क्या होगा, दो बार अजय अजय फिर राम आएगा लिखा हुआ, अजय अजय राम। तो इंडेक्सिंग का यूज़ करते हैं, लेकिन इंडेक्सिंग का यूज़ अगर आप कोड किसी को भेज रहे हैं उसे नहीं आती है पाइथन तो ऐसे देख के समझ नहीं पाएगा, उसे ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा कौन सा इंडेक्सिंग है। अच्छा जीरो पे विजय है, अच्छा वन का मतलब अजय है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम एक और मेथड यूज़ करते हैं जिसमें हम कीवर्ड यूज़ करते हैं। तो देखिए कीवर्ड भी काफ़ी अच्छा फंक्शन है जो कि मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको एक स्पेसिफिक कीवर्ड दे सकता हूँ। कीवर्ड देने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एफ इनको दे देते हैं विजय को, और यहाँ पर जी दे देते हैं अजय को, और पी दे देते हैं राम को। ठीक है, ये मैंने दे दिया। अब देखिए अब मुझे इसको इंडेक्सिंग से कॉल ना करने के बजाय मैं सिर्फ इनके कीवर्ड से, इनके कीवर्ड से इनको कॉल कर लूँगा। तो मैं यहाँ पर देखिए जी लिख रहा हूँ और फिर एफ लिखता हूँ और फिर आपका पी लिखता हूँ। इसे रन कराऊंगा तो देखिए दिस स्ट्रिंग अजय पहले आया क्योंकि मैंने पहले किसको कॉल किया था, जी को कॉल किया था, फिर मैंने एफ को कॉल किया था, फिर मैंने पी को कॉल किया था। तो इस तरह से इसने प्रिंट करके दिया है हमें। अब मैं आपको बताऊंगा फ्लोट फॉर्मेटिंग के बारे में। फ्लोट फॉर्मेटिंग का यूज़ किया जाता है डेसिमल वैल्यूज़ की वैल्यू को कंट्रोल करने के लिए कि पॉइंट के बाद कितनी वैल्यू चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ। यहाँ से मैं लिखता हूँ आउटपुट। आउटपुट मैंने एक वेरिएबल लिया, इसमें मैं हंड्रेड को नाइन्टी नाइन से डिवाइड कर लेता हूँ, नाइन नाइन्टी नाइन से, और आउटपुट की वैल्यू चेक कर लेंगे किस तरह से आ रही है। आउटपुट की वैल्यू बहुत लंबी आ रही है, लेकिन मुझे इसको स्पेसिफाई करना है कि, कि पॉइंट के बाद सिर्फ तीन ही डेसिमल तक मेरे को वैल्यू दे। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, देखिए यहाँ पर प्रिंट लिखता हूँ सिंपल। सबसे पहले हम इस आउटपुट को चेक करा लेते हैं, दिस इज़ द आउटपुट. और देखिए जो ऊपर आउटपुट है वो वेरिएबल का नेम है, यहाँ पर जो आउटपुट है वो स्ट्रिंग है, ये ऐसे ही प्रिंट होकर आ जाएगी। यहाँ पर देखिए कर्ली ब्रेसेस लगाऊंगा क्योंकि इसके अंदर मुझे वैल्यू चाहिए, डॉट फॉर्मेट का यूज़ करूँगा। अभी मैंने आपको इसका सिंटेक्स सिखाया है फॉर्मेट, और यहाँ पर मैं पास करूँगा आउटपुट को। आउटपुट को मैंने पास किया, इसे क्लोज करता हूँ, और यहाँ पर मैंने थोड़ा एरर कर दिया, यहाँ पर मैंने इसको डबल कोटेशंस के अंदर नहीं लिखा है, तो ये छोटी छोटी मिस्टेक आप ना करें। तो यहाँ पर ये हमारा आउटपुट जनरेट हो गया गया। अब मैं चाहता हूँ कि डेसिमल क्या सिर्फ तीन पॉइंट या दो पॉइंट ही मुझे आउटपुट मिले, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर इसको एक कीवर्ड असाइन करता हूँ, इसको मैं नेम देता हूँ ओ, ये मैंने आउटपुट को ओ नेम दिया। और यहाँ पर देखिए जो आपका फ्लोट फॉर्मेटिंग होती है उसका सिंटेक्स किस तरह से लिया जाता है। सबसे पहले लिखी जाती है वैल्यू, कि किस चीज़ की वैल्यू प्रिंट करवानी है। तो देखिए वैल्यू है मेरी ओ, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि मैंने आउटपुट को क्या कीवर्ड दिया है, ओ दिया है। फिर आते हैं विड्थ के बारे में। विड्थ के बारे में अभी थोड़ी देर बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, अभी आप ये समझ लीजिए कि मैं सिर्फ वन रख रहा हूँ। फिर, फिर मैं लगाऊंगा यहाँ पर डॉट। अब मुझे ये लिखना है कि कितने प्रिसीजन मुझे चाहिए, ठीक है, कितना प्रिसीजन चाहिए, पॉइंट के बाद कितनी वैल्यू चाहिए, तीन चाहिए, दो चाहिए या एक चाहिए। मुझे तीन डेसिमल पॉइंट चाहिए और यहाँ पर तीन के बाद में एफ लिखना पड़ेगा, ठीक है। आउटपुट चेक करते हैं अपना, तो हमारा आउटपुट जो आ रहा है वो है zero point one zero zero.
अब देखिए मैं आपको विड्थ का समझा देता हूँ, आपको प्रिसीजन तो समझ में आ गया होगा। अगर मैं यहाँ पर फाइव करता हूँ चेंज, एक और एग्जांपल ले लेते हैं, तो क्या आएगा, फाइव आउटपुट आ जाएंगे पॉइंट के बाद, ठीक है, पॉइंट के बाद आएंगे, पॉइंट से पहले आपको इंक्लूड नहीं करना है, पॉइंट के बाद फाइव, फाइव कैरेक्टर्स आएंगे हमारे। अब देखिए इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। अब यहाँ पर क्या करता हूँ, विड्थ को चेंज करूँगा, विड्थ को अगर मैं टेन करता हूँ, ठीक है, और इसको मैं सिर्फ टू ही करता हूँ, तो यहाँ पर आउटपुट देखेंगे आपकी यहाँ से आउटपुट से लेकर बहुत गैप आ गया, क्योंकि यहाँ पर इसने स्पेस के बाद पूरी टेन की टेन वैल्यू ले ली, ठीक है। इसको एक और अच्छे तरीके से समझ-, समझते हैं कि किस तरह से काम करता है। यहाँ पर देखिए इसको मैं ले लेता हूँ टेन तक, ठीक है, ये मैंने प्रिंट करवाया। अब मैं यहाँ पर विड्थ में चेंज कर रहा हूँ, इसको टेन नहीं, इसको टू ही रहने दूंगा और इसको कर लेता हूँ मैं टेन। तो यहाँ पर देखिए स्पेस यहाँ पर मिल रहा है हमें कि विड्थ की वजह से हमें ये मिलता है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने स्पेस आने वाले हैं, तो वो विड्थ का काम होता है। विड्थ में ज़्यादा हम छेड़खानी नहीं करते हैं कोडिंग में, हम ज़्यादातर प्रिसीजन से ही काम करते हैं। अब हम बात करेंगे एफ स्ट्रिंग की, जो कि एक मेथड है फॉर्मेटिंग का ही। ये हमारा लेटेस्ट मेथड है जो कि थ्री पॉइंट सिक्स, Python 3.6 के बाद आया था, उससे पहले ये मेथड आपको नहीं मिलेगा। वेरिएबल ले लेते हैं, जैसे कि मैंने लिया नेम, नेम में लेता हूँ यहाँ पर सिंगल कोटेशन में विजय, और यहाँ पर लेता हूँ एज, एज में लेता हूँ यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स में लूँगा। यहाँ पर मैं क्या करना है, सबसे पहले प्रिंट, प्रिंटिंग करते हैं एफ। यहाँ पर मुझे सबसे देखिए सिंटेक्स है हमारा एफ लिख रहा हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर जो फॉर्मेटिंग होती है एफ स्ट्रिंग के फॉर्म में होती है, तो एफ हम पहले ही लिख लेते हैं, ठीक है। फिर सिंगल कोटेशन, फिर हम कर्ली ब्रेसेस का यूज़ करेंगे, लिखेंगे माई नेम इज़ विजय लिखवाना है मुझे, तो यहाँ पर मैं कर्ली ब्रेसेस का यूज़ कर रहा हूँ और इसके अंदर मैं कौन सा वेरिएबल यूज़ करूँगा, नेम वेरिएबल यूज़ करूँगा, and my age is curly braces, और इसके अंदर मुझे कौन सा वेरिएबल करना है, एज वेरिएबल को यूज़ करना है। सिंगल कोटेशन लगाया और यहाँ पर पेरेंथीसिस को क्लोज किया और इसे रन किया, तो my name is Vijay and my age is six, twenty six, इस तरह से लिखा हुआ आ गया। आज हमने जाना कि स्ट्रिंग फॉर्मेशन क्या है और स्ट्रिंग interpolation क्या है। स्ट्रिंग interpolation जो होती है वो ये होता है कि कैसे आप अपने वेरिएबल को प्रिंट फंक्शन में कॉल करते हैं, यूज़ करते हैं, उसे ही स्ट्रिंग interpolation कहते हैं। या फिर आप ये कह सकते हैं कि ऐसे वेरिएबल को आप प्रिंट फंक्शन में ऐड करते हैं और वैल्यू को आउटपुट दिखाते हैं, उसे ही स्ट्रिंग interpolation कहते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।